नमस्कार, stv news में आपका स्वागत। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की सुर्खियों पर। विधानसभा चुनाव में पायलट और जितेंद्र सिंह आजमा सकते हैं भाग्य, वहीं गहलोत को राज्यसभा भेजने का उड़ा शिगुफा। मौत का आमंत्रण बना भात का न्योता, लौटते वक्त हादसे में चार ने गंवाई जान, रूपबास में हुई दुर्घटना। modi के आने से पहले मुस्लिम महिलाएं हुई लामबंद, झुंझुनू में निकाली विशाल बुर्का रैली, 3 तलाक बिल पर जताया विरोध। विद्यार्थियों ने थाने को घेर कर की तोड़फोड़, पुलिस ने किए हवाई फायर, अतिक्रमण पर पनपा विरोध। और अब समाचार विस्तार से। 2 loksabha और 1 विधानसभा सीट पर हुए upchunav में शानदार जीत से कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं में जोश बना हुआ है। उन्हें आने वाले विधानसभा चुनाव में जीत की उम्मीद बन गई है। ऐसे में कई दिग्गज विधानसभा चुनाव के मैदान में उतरने की रणनीति बना रहे हैं। इस दिग्गज नेताओं में सर्वाधिक चर्चा प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सचिन पायलट को लेकर है। अजमेर से सांसद रहे पायलट पिछली बार loksabha चुनाव हार गए थे। वहीं पायलट ने अपने एक हालिया ट्वीट में लिखा था कि अगर पार्टी की लीडरशिप चाहेगी तो वे विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। पहले संभावना थी कि पायलट चुनाव नहीं लड़ेंगे और केवल प्रत्याशियों के पक्ष में प्रचार करेंगे, लेकिन कुल 17 सीटों पर upchunav में बढ़त मिलने के बाद अब पायलट के भी विधानसभा चुनाव लड़ने के आसार हैं। सचिन पायलट किस विधानसभा से सीट से चुनाव लड़ेंगे ये तो अभी साफ नहीं हो पाया, लेकिन उनकी सीट को लेकर भी चर्चाएं जारी हैं। इनमें टोंक और अजमेर जिले की नसीराबाद विधानसभा सीट भी शामिल है। टोंक में गुर्जरों के अलावा मुस्लिम भी खासी तादाद में है। वहीं नसीराबाद सीट भी गुर्जर बाहुल्य है। पायलट इसी समुदाय से आते हैं। वहीं भरतपुर जिले के नगर से भी उनके लड़ने की संभावना बताई जा रही है। उधर Alwar loksabha से जितेंद्र सिंह ने upchunav नहीं लड़ा था और राहुल गांधी के करीबी इस दिग्गज नेता की सहमति से डॉक्टर करण सिंह यादव को टिकट दिया गया, लेकिन अब उनके भी Alwar शहर से विधानसभा चुनाव मैदान में उतरने के कयास लगाए जा रहे हैं। समर्थकों में इसे लेकर चर्चाएं बनी हुई है। वहीं Alwar की महिला कांग्रेस अध्यक्ष कमलेश सैनी ने तो हाल ही व्हाट्सएप ग्रुप में एक ऐसी सूची वायरल की थी जिसमें 70 संभावित नामों में पायलट और जितेंद्र सिंह भी शामिल थे।
उधर यह चर्चा भी जारी है कि प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को गुजरात से राज्यसभा भेजा जा सकता है। 23 मार्च को 16 राज्यों की 58 राज्यसभा सीटों पर चुनाव होना है। गुजरात में कांग्रेस चुनाव प्रभारी का जिम्मा हाल ही गहलोत ने ही संभाला था। यहां पार्टी का प्रदर्शन अच्छा रहा और राहुल गांधी अनुभवी नेता अशोक गहलोत को अपनी टीम में लेना चाहते हैं। हालांकि यह अलग बात है कि गहलोत खुद इसके लिए कितने इच्छुक होंगे, क्योंकि कांग्रेस की ओर से CM के संभावित नामों में पायलट के अलावा गहलोत का नाम भी प्रमुखता से लिया जाता है। बहरहाल आने वाले दिनों में यह तस्वीर और साफ हो जाएगी। भरतपुर जिले के रूपवास इलाके में सोमवार रात भात का न्योता देकर लौटते समय टेम्पो की बोलेरो से टक्कर हो गई। इसमें 4 लोगों की मौत हो गई, जबकि करीब 7 लोग घायल हो गए। हादसा इतना भीषण था कि टक्कर के बाद लोग 20 मीटर दूर जा गिरे। भरतपुर जिले में गांव चक निवासी रामनिवास कुशवाहा के पुत्र पुष्पेंद्र की शादी 6 मार्च की है। इसके चलते घर के सदस्य और रिश्तेदार सुबह फतेहपुर सीकरी में भात का न्योता देने गए थे। इसके बाद सभी लोग टेम्पो से लौट रहे थे। तभी जरेला गांव के निकट सामने से आती बोलेरो ने टेम्पो को टक्कर मार दी। इसमें टेम्पो के परखच्चे उड़ गए। टेम्पो में सवार सभी लोग सड़क पर करीब 20 मीटर दूर तक जाकर गिरे। घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर भर्ती कराया गया। इनमें से एक महिला ने सोमवार रात ही इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। वहीं मंगलवार सुबह 3 और लोगों की मौत हो गई। वहीं एक अन्य हादसे में कोटपुतली में नीम का थाना मार्ग पर पेट्रोल पंप के सामने एक कैंपर ट्रक से टकरा गया। इसके चलते कैंपर सवार 2 लोगों की मौत हो गई। वहीं 3 लोग घायल हो गए, जिनका बीडीएम हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है। अचानक टायर फटने से कैंपर असंतुलित हो गया, जिसके बाद वो सीधा ट्रक में जा घुसा। हादसे में कांसली गांव निवासी अमित यादव और जोधपुरा गांव निवासी मुकेश मीणा की मौके पर ही मौत हो गई। जहां एक ओर प्रधानमंत्री narendra modi बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का संदेश देने के लिए 8 मार्च को झुंझुनू आएंगे, वहीं उनके आने से पहले यहां 3 तलाक बिल के खिलाफ निकाली गई विशाल रैली चर्चा का विषय बनी रही। 3 तलाक बिल के खिलाफ हजारों की संख्या में मुस्लिम समाज की महिलाओं ने झुंझुनू में सड़क पर उतरकर विरोध जाहिर किया। साथ ही सरकार से बिल वापस लेने की मांग की। रैली से पूर्व महिलाएं करबला में एकत्रित हुई। सभा को संबोधित करते हुए मुस्लिम समाज की महिला वक्ताओं ने कहा कि तलाक और निकाह का कानून हमारी शरीयत और कुरान में है, इसके अनुसार ही तलाक और निकाह होता है। महिलाओं का कहना था कि सरकार को मुस्लिम महिलाओं की शिक्षा और सामाजिक उत्थान पर ध्यान देना चाहिए। वहीं तलाक और निकाह का कानून कुरान में मौजूद है। उन्होंने आरोप लगाया कि मौजूदा सरकार मुस्लिम समाज के अंदरूनी मामलों पर हस्तक्षेप कर रही है और इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। यह रैली करीब 2 किलोमीटर लंबी थी।
गौरतलब है कि प्रधानमंत्री narendra modi 8 मार्च को झुंझुनू आएंगे। यहां होने वाली सभा को लेकर मुख्यमंत्री vasundhara raje ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। सभा को लेकर CM ने मंगलवार को विधानसभा में विधायकों की बैठक ली और सभी को टास्क दिए हैं। पार्टी सूत्रों के अनुसार सभा में करीब 5 लाख लोगों को शामिल करने का लक्ष्य दिया गया है। इससे पहले सभा को लेकर Jaipur में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अशोक परनामी ने झुंझुनू, सीकर और चूरू जिले के भाजपा जिलाध्यक्ष, महामंत्री, सांसद एवं विधायकों की बैठक ली। परनामी ने कहा कि modi की सभा में किसी भी तरह की कमी न होने पाए। भाजपा इस सभा को लेकर कितनी गंभीर है, इसका अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि हर मंडल से लोगों और वाहनों का लक्ष्य तय किया गया है। इसके अलावा जिले में विधानसभा वार प्रत्येक भाजपा एमएलए को भी 10,000 की संख्या लेकर पहुंचने के लिए कहा गया है। प्रधानमंत्री narendra modi 8 मार्च को महिला दिवस पर झुंझुनू आएंगे। वह यहां पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को लेकर संदेश देंगे। भीलवाड़ा जिले के शंभूगढ़ कस्बे में राजकीय उच्च बालिका माध्यमिक विद्यालय की संपत्ति पर प्रभावशील लोगों ने कब्जा कर लिया है। इस वजह से मंगलवार को विद्यार्थियों और ग्रामीणों में भारी आक्रोश सामने आया। आक्रोशित विद्यार्थियों ने विद्यालय की तालाबंदी करके बरसनी शंभूगढ़ मार्ग पर जाम लगा दिया। इस दौरान अतिक्रमियों की तरफ से कब्जा कर बनाए गए कच्चे मकान में आग लगा दी गई। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस पर पत्थर फेंके गए और वाहन में तोड़फोड़ भी की गई। विद्यार्थियों के साथ ग्रामीणों के नियंत्रण करने के लिए पुलिस को हवाई फायर करने पड़े। इससे गुस्साए लोगों ने शंभूगढ़ थाने का घेराव कर दिया। इसके बाद पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंचे और समझाइश की। जानकारी के अनुसार शंभूगढ़ में बालिका विद्यालय के निकट स्कूल की ही जमीन पर कुछ प्रभावशाली लोगों ने कब्जा कर रखा था। पंचायत ने उनको पट्टा भी जारी कर दिया। जिला collector से शिकायत के बाद पंचायत ने पट्टा तो निरस्त कर दिया, लेकिन प्रभावशाली लोग जमीन खाली करने को तैयार नहीं थे। इसके चलते विद्यालय की छात्राओं ने मंगलवार सुबह विद्यालय की तालाबंदी कर दी। इसके बाद यह पूरा घटनाक्रम सामने आया। बाड़मेर जिला अस्पताल परिसर में एक मानसिक विक्षिप्त महिला को घसीटने के बाद बेरहमी से मारपीट करने का वीडियो वायरल हुआ है। इसके बाद पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए जांच शुरू कर दी है। कोतवाली के थाना अधिकारी अमर सिंह रतनू ने बताया कि मामले में पूछताछ की जा रही है। आवश्यक पूछताछ के बाद यदि आरोपी दोषी पाया जाता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाएगी। घटना शनिवार की बताई जा रही है। महिला से मारपीट करने वाला बुजुर्ग अस्पताल परिसर के एक भाग में मानव धर्म नाम की उसकी संस्था गरीबों को खाना खिलाती है, लेकिन संस्था के संचालक ने अधर्म का परिचय देते हुए महिला को पीटा। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक महिला अस्पताल परिसर में अक्षय कलेवा योजना की रसोई पर खाने के लिए गई थी। इस दौरान संचालक वहां आया, उसे घसीटते हुए काफी दूर तक ले गया। साथ ही उसने मानसिक विक्षिप्त महिला के साथ जमकर मारपीट भी की। अस्पताल गेट के पास किसी ने यह वीडियो बना लिया, जिससे यह अमानवीय घटना सामने आई।
पाली के महाराजा श्री उम्मेद मिल में फर्जीवाड़ा कर आग लगने के नाम पर 10 करोड़ का मुआवजा उठाने का मामला सामने आया है। यह घटना 3 साल पहले की है। इस पर रेवेन्यू इंटेलिजेंस निदेशालय ने मामला दर्ज कर मिल मालिकों को नोटिस जारी किया है। 3 वर्ष पहले इस मिल में आग लगने की बात कही गई थी। इसके बाद मिल मालिकों ने 10 करोड़ का नुकसान बताते हुए मुआवजा उठा लिया। बाद में एक शिकायत पर इसकी जांच हुई तो पता लगा कि मिल में आग लगी ही नहीं थी। इस पर इंटेलिजेंस निदेशालय ने मिल में जांच की। इसके चलते फर्जीवाड़े की बात सामने आई है। सीकर में खाटू वाले श्याम बाबा का फाल्गुनी लखी मेला मंगलवार को द्वादशी पर संपन्न हो गया। यह स्थान देश विदेश के लाखों भक्तों के लिए आस्था का केंद्र बना हुआ है। खाटू धाम में अगले साल मिलने की कामना के साथ भक्त लौटने लगे हैं। इस बार भक्तों को मंदिर परिसर में पहुंचने पर मुख्य द्वार पर रथ पर सवार भगवान श्री कृष्ण एवं श्याम बाबा बर्बरीक की आराध्य देवी सिंह वाहिनी मां दुर्गा की झांकी के दर्शन हुए थे। एक और परिसर में शिवलिंग और नंदी महाराज की झांकी भी सजाई गई। श्याम भक्तों के लिए खाटू धाम में श्याम बाग और श्याम कुंड आस्था के बड़े केंद्र है। श्याम कुंड के बारे में मान्यता है कि यहाँ स्नान करने से श्रद्धालुओं के पाप धुल जाते हैं। साथ ही कई अन्य धार्मिक स्थल भी हैं। पिछले दिनों Rajasthan और अन्य इलाकों से ध्वज लिए हुए लाखों भक्त यहां पहुंचे थे। वहीं मेला संपन्न होने के बाद इनके लौटने का सिलसिला शुरू हो चुका है, लेकिन दिल में ख्वाहिश है कि अगले साल फिर आकर खाटू श्याम प्रभु के दर्शन करेंगे। पाली जिले में एक गाड़ी का संतुलन बिगड़ने के बाद न सिर्फ वो पेड़ से जा टकराई बल्कि पेड़ पर करीब 10 फीट ऊपर तक चढ़ गई। इस हादसे में कार का ड्राइवर घायल हो गया, जिसे तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया। उसे जोधपुर रेफर किया गया है। मामला Rajasthan के पाली जिले के पास जैतारण का है, जहां एक कार अचानक असंतुलित होकर पेड़ से जा टकराई। कार चालक राजू प्रजापत कुछ समझ पाता इससे पहले ही कार पेड़ पर 10 फीट ऊपर चढ़ गई। मौके पर मौजूद लोगों ने ड्राइवर को कार से बाहर निकाला। इसके बाद ड्राइवर को नजदीकी अस्पताल पहुंचाया गया। यहां से उसे इलाज के लिए जोधपुर रेफर कर दिया गया। हादसे के बाद घटनास्थल पर लोगों की काफी भीड़ जमा हो गई।
श्रीदेवी का शनिवार को निधन होने के बाद उनका शव मुंबई लाने में 3 दिन बीत गए। आखिरकार दुबई पुलिस ने इसकी अनुमति देते हुए कपूर परिवार को इस आशय का पत्र सौंप दिया है। उनकी रहस्यमय मौत के बाद कानूनी कार्यवाही करने में अधिक समय लगा और इसके कारण ही उनका पार्थिव शरीर समय पर भारत नहीं पहुंच पाया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उनकी मौत का कारण दुर्घटनावश डूबना बताया गया। इस बीच उनकी मौत की जांच उलझती जा रही है। यही कारण है कि अभिनेत्री श्रीदेवी की पार्थिव देह भारत लाने में लगातार देरी हुई। इसके बाद दुबई पुलिस ने दिवंगत अभिनेत्री श्रीदेवी के पार्थिव शरीर को भारत लाने के लिए इजाजत दे दी। दुबई पुलिस ने इस संबंध में भारतीय दूतावास और बोनी कपूर को पत्र सौंप दिया है। उधर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मौत की वजह दुर्घटनावश डूबने से बताए जाने के बाद अब तरह तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। दुबई पुलिस इस हाई प्रोफाइल केस की हर एंगल से जांच कर रही है। इस सिलसिले में पुलिस ने श्रीदेवी के पति बोनी कपूर और बेटी खुशी कपूर समेत उन रिलेटिव से भी पूछताछ की जो इस टूर पर श्रीदेवी के साथ यहां आए हुए थे। होटल एमिरेट्स का रूम नंबर 2201 पुलिस ने सील कर दिया है। इस रूम में यह हादसा हुआ था। श्रीदेवी की कॉल डिटेल भी खंगाली जा रही है। वहीं श्रीदेवी की मौत के मामले में bjp नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने सनसनीखेज दावा किया है। स्वामी ने दावा किया है कि श्रीदेवी की मौत सामान्य नहीं है। स्वामी ने बाथ टब में डूबने से हुई मौत की बात पर सवाल उठाते हुए कहा कि बाथ टब में गिरकर मौत होने की बात अजीब लगती है, जब तक कि कोई धक्का ना दे। bjp नेता स्वामी ने श्रीदेवी की हत्या की आशंका जताते हुए कहा कि बाथ टब में डूबकर मरना संभव नहीं लगता। भाजपा नेता ने कहा कि यह तथ्य है कि श्रीदेवी हार्ड ड्रिंक्स नहीं लेती थी और ऐसे में उनके शरीर में अल्कोहल का पहुंचना सवाल खड़े करता है। वहीं अमर सिंह ने भी फोरेंसिक रिपोर्ट पर सवाल उठाए हैं। Jaipur में आज प्रदेश कांग्रेस की ओर से होली मिलन कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस दौरान पार्टी के वरिष्ठ नेताओं और कार्यकर्ताओं ने जमकर गुलाल उड़ाया और एक दूसरे को गुलाल लगाकर होली के साथ ही upchunav में जीत की बधाई भी दी। सवाई जयसिंह हाईवे स्थित युवा कांग्रेस कार्यालय में आयोजित हुए होली मिलन कार्यक्रम में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सचिन पायलट, पूर्व मंत्री राजेंद्र चौधरी, प्रताप सिंह खाचरियावास और ब्रज किशोर शर्मा मौजूद रहे। इसके साथ ही पार्टी के विधायकों, वर्तमान सांसदों और पूर्व सांसदों ने भी शिरकत की। इस मौके पर पीसीसी चीफ सचिन पायलट ने कार्यकर्ताओं और नेताओं को गुलाल लगाकर उन्हें मुबारकबाद दी। इससे पहले कार्यकर्ताओं ने होली के गीत भी गाए। वहीं पायलट ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं को आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए एकजुट रहने का आह्वान किया।
चलते चलते एक बार फिर नजर हेडलाइंस पर। विधानसभा चुनाव में पायलट और जितेंद्र सिंह आजमा सकते हैं भाग्य, वहीं गहलोत को राज्यसभा भेजने का उड़ा शिगुफा। मौत का आमंत्रण बना भात का न्योता, लौटते वक्त हादसे में 4 ने गंवाई जान, रूपबास में हुई दुर्घटना। modi के आने से पहले मुस्लिम महिलाएं हुई लामबंद, झुंझुनू में निकाली विशाल बुर्का रैली, 3 तलाक बिल पर जताया विरोध। विद्यार्थियों ने थाने को घेर कर की तोड़फोड़, पुलिस ने किए हवाई फायर, अतिक्रमण पर पनपा विरोध। इस स्पार्कल prime इंडिया न्यूज में आज इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।